सब्सक्राइब कीजिए the_perfect_classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट the_perfect_classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 27 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 7 की worksheet है, विषय है गणित, 29 दिसंबर 2020 की worksheet है। टॉपिक है आंकड़ों का प्रबंधन दिल्ली तथा सिक्किम। मंडाला डिज़ाइन को बनाएं, इस डिज़ाइन की बात हो रही है बच्चों। मंडाला डिज़ाइन को बनाइए आप भी। तालिका को टेली चिन्ह के द्वारा पूरा करें तथा इन आंकड़ों को एक दंड आलेख द्वारा निरूपित कीजिए। तो देखिए कैसे निरूपित करना है वो हम देख लेते हैं। देखते हैं हम, देखिए आकृति, टैली चिन्ह और आकृतियों की संख्या यहाँ से देख के करनी है हमें, ठीक है। तो देखिए इसकी बात हो रही है इस वाली आकृति की, ठीक। टैली चिन्ह में बच्चों चार निशान हम ऐसे लगाते हैं और फिर एक निशान हम ऐसे लगाते हैं, तो इसे पाँच गिना जाता है जैसा हमने यहाँ कर रखा है। तो देखिए पाँच और ये चार नौ हो गए, ठीक है। इसे ऐसे लिखा जाएगा, आकृतियों की संख्या हमने नौ लिख दी। अब इस वाले चिन्ह की बात हो रही है, ठीक है। ये वाले चिन्ह कितने हैं यहाँ पर, तो देखिए पाँच ही हो गए, पाँच ही हो गए, पाँच ही हो गए, पंद्रह और एक ही हो गया, तो ये सोलह हो गए। अच्छा, अब बात हो रही है इस वाले चिन्ह की, ठीक है। तो इस वाले चिन्ह को देखिए, ये कितने दिखाई दे रहे हैं आपको, फोर दिखाई दे रहे हैं ना, ये रहे। तो ये कितने हो गए, ये देखिए इसे कैसे लिखेंगे टैली चिन्ह में, इसे ऐसे लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पर चार लिख देंगे। अब बात हो रही है इस वाले की, सर्कल वाले की, है ना, सर्कल की। तो सर्कल कितना दिख रहा है आपको, ये सर्कल हो जाएंगे टोटल फाइव, जो बाहर वाला सर्कल है, आउटर इनर सब मिलाकर फाइव हो जाएंगे, ऐसे लिख देंगे हम। अब देखिए, अब नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर आ जाते हैं। Sikkim is the least populous and second smallest among the Indian states. और इसके बारे में बताया, सिक्किम में सबसे कम जनसंख्या है और ये दूसरा सबसे छोटा भारतीय राज्य है। A part of eastern Himalayas, Sikkim is notable for its biodiversity including alpine and subtropical climate as well as being a host to Kanchenjunga, the highest peak in India, the third highest on earth. तो ये बता रहे हैं कि पूर्वी हिमालय का एक भाग सिक्किम किसके लिए विख्यात है, अपनी बायोडाइवर्सिटी के लिए, अल्पाइन और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट को सम्मिलित करते हुए कंचनजंगा जो है वो भारत की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है और पृथ्वी पर तीसरी सबसे ऊंची चोटी है।
The capital is Gangtok in the southern eastern part of the state. राज्य के दक्षिणी पूर्वी भाग में स्थित गैंगटॉक इसकी राजधानी है सिक्किम की। ठीक है, अब यहाँ पर है कि ऊपर दिए गए पैराग्राफ को पढ़कर इसमें आने वाले अंग्रेजी के स्वर ए ई आई ओ यू की सूची बनाएं। आपको ये बताना है ए और ई आई ओ यू कितनी कितनी बार आए। अब निम्न प्रश्नों का उत्तर दें। सबसे कम बार तथा सबसे अधिक बार आने वाले स्वर को लिखें, इनका अंतर निकालें जो कि आंकड़ों का परिसर होगा। तो देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे सबसे कम तथा सबसे अधिक बार आने वाले। तो सबसे अधिक बार आया बच्चों ए इसमें, ठीक है, थर्टी वन, और सबसे कम बार आया यू, और इन दोनों का अंतर आ जाएगा पच्चीस, ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या है, स्वर ए तथा स्वर आई की संख्याओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो ए और आई की संख्याओं का अनुपात हो गया तीस अनुपात इकतीस। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए हमें बताना है, ये जो हमने पढ़ा है ना, ये ये पूरा ये सिक्किम वाला, इसमें हमें ये बताना है ए ई आई ओ यू कितनी बार आए। तो देखिए यहाँ पर हम पहले ए का लिखते हैं, इसका मतलब हो गया पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस और एक इकतीस। यहाँ लिख दिया हमने इकतीस, ए आया है इकतीस बार। ई कितनी बार आया, ई देखिए पाँच ई हो गए, एक मतलब चार ई होंगे, फिर एक बार ऐसे निशान लगाना पड़ता है टैली चिन्ह में, तो ये पाँच हो जाते हैं। पाँच पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस और चार उनतीस, ये उनतीस हो गए। आई कितनी बार आया, इसे भी काउंट कर लेंगे, तो ये कितनी बार आया, तीस बार। ओ को काउंट करेंगे, ये पाँच और पाँच दस और चार चौदह बार। यू को काउंट करेंगे, ये छः बार आया। ठीक है बच्चों, तो ये सॉल्व हो गया। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार छः लाख दस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर निवासियों के साथ सिक्किम भारत का सबसे कम आबादी वाला राज्य है। सिक्किम की ऐतिहासिक जनसंख्या एक तालिका में नीचे दी गई है। जनसंख्या का माध्य और माध्यक लगभग हज़ार में ज्ञात करें। तो देखिए यहाँ पर वर्ष दिया हुआ है, यहाँ पर जनसंख्या दी हुई है। पहले इसे देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर वर्ष, यहाँ पर जनसंख्या। तो इसमें हमें क्या ज्ञात करना है, माध्यिका और माध्य और माध्यक। ठीक है, तो पहले हम माध्य ज्ञात करेंगे। तो देखिए माध्य ज्ञात करने के लिए बच्चों उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर दो हज़ार ग्यारह तक जितने हज़ार में दिए हुए हैं, जैसे एक सौ अड़तीस, एक सौ बासठ, इन सबको टोटल करके जितनी ये संख्याएं कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, इन सातों का टोटल करके फिर इसे सात से ही भाग दे देना है। ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका भाग करने के बाद, ठीक है, ये आ जाएगा तीन सौ चालीस। ठीक है, अब आगे देखते हैं, अब आगे देखते हैं हम यहाँ पर इसमें पूछा है माध्यिका। ठीक है, और क्या पूछा है माध्य के साथ साथ माध्यक। तो माध्यक कैसे निकालेंगे, माध्यक कैसे निकालेंगे देखिए, जो पहले तो इसे सीरियल ऑर्डर में लगाते हैं, या तो असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग में। तो ये ऑलरेडी ऑर्डर में ही है। ठीक है, अब उसके बाद जो बीच वाली संख्या होती है, तीन ऊपर छोड़ी तीन नीचे, जो बीच वाली संख्या तीन सौ सोलह यही नीचे। अब ये देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, नीचे दिल्ली और सिक्किम का दंड आलेख दिया हुआ है, जो एक भूमि क्षेत्र तथा दूसरा का समुद्र तल से ऊंचाई, तीसरा औसत अधिकतम और न्यूनतम तापमान का प्रतिनिधित्व करता है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हमें इसके प्रश्न के उत्तर देने हैं। एक तो हमें सिक्किम का औसत तापमान लिखना है और दूसरे में हमें वर्ग किलोमीटर में भूमि क्षेत्र का अंतर लिखना है। तो सिक्किम का औसत तापमान हम लिख देंगे बच्चों। औसत तापमान कितना है, अट्ठारह। ठीक है, पहले का आंसर तो अट्ठारह हो जाएगा और दूसरे का आंसर हमें बताना है वर्ग किलोमीटर में भूमि क्षेत्र का अंतर। तो वर्ग किलोमीटर में जो हम सत्तर दशमलव छियानवे में से माइनस कर देंगे, अंतर निकल आएगा। अंतर आया छप्पन दशमलव बारह। ये हो गया सेकंड का आंसर। तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई स्टूडेंट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.